तो look up and references में हमारे पास कॉन कॉल से formula है यहाँ पर यह देखते हैं almost यह दो classes लेते हैं और देखते हैं अभी कितना लेते हैं ठीक है? सबसे पहला formula है इसमें address का इसमें row number और column number आप दो जिसे row number 2, column number 1 तो यह आपको address बना के दे देगा ठीक है? address को कैसे करेंगे हम आगे address को हां के लिए हम use करते हैं देखो यह text में address तो निकाल लिया use कैसे करेंगे इसको? अगर मुझे जानना है कि यहाँ पर जो लिखा हुआ है उस address पर जाके जो value है वो ले ले तो कैसे करेगा? मालू मैं formula उसके लिए जैसे अभी मैं इसके लिए a1 ले लेता हूँ row number 1 और column number तो अभी देखो अगर आप यहाँ से जैसे यहाँ पर कुछ भी लिखा हुआ है तो अगर मैं equal to करके यहाँ से लेता हूँ यह तो लेगा नहीं ठीक है क्योंकि यह अंदर लिखा हुआ है तो इसके लिए आपका formula है क्योंकि यह text है यह जो आपको text के रूप में address निकाल के देता है तो जो formula लगता है वो आपका लगता है indirect इंडारेक्ट में जो आप text देते हो अब इससे text process हो के आएगा इंडारेक्ट उसको address में change कर देगा और यह जो भी वहां लिखा होगा उठा लाएगा चीक है अब इसका use कैसे होता है जैसे की data validation है data validation में एक list का option होता है वहां पर indirect के formula का use किया जाता है अब मान लो उसके लिए मैं कुछ नाम लिखता हूँ यह नाम ठीक है दो जगे में बाट देता हूँ इनको अब यह मान लो department है एक HR department एक admin department ठीक है यहां पर मुझे entry करनी है यहां पर डालना है मैंने department और यहां पर डालना है employee ठीक है तो अभी department तो मैं बड़े अराम से डाल दूँगा यहां select किया data validation कर चुके है ना मोग तो data validation में गया मैं यहां list लिया और list में मैंने चलो यह डाल दिया ठीक है यहां पर तो मेरे पास आ गया पर अब मैं चाहरा हूँ कि जो department यहां choose करूँ यहां पर एक list और लगाओ अब वो उसी के बंदे दिखाए ठीक है तो यह कैसे possible होगा सबसे पहले मैं क्या करूँगा इनका नाम change करूँगा जैसे जो यहां पर reference है उसको इसको कर दूँगा HR इसको कर दूँगा admin मैं जाके यहां से select करके भी कर सकता हूँ और एक short तरीका है कि आप इसको पूरे को select कर लो formula में जाओ create from selection है यहां पर create names from values in top row तो जो top row में जो value होगी उसको यह name में convert कर देगा अब जाके name manager में देख सकते है admin HR के दो नाम बन गए और यह ठीक है यह आपको जैसे कोई लंबा चौड़ा data हो तो वहां use कर सकते है manual मेहनत नहीं करने परती अब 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 आपने आपके HR का मतलब यह हो गया और admin का मतलब यह वारी list हो गया ठीक है तो यहां पर क्या है text है और वैसे क्या है वो address है तो इसको बदलने के लिए आपको indirect का formula लगता है कि वो जो address ले वो इस cell से ले ठीक है आप इस formula को copy कर लो और यहां select करके dollar का ध्यान रखना है आपने list में जाके यह formula डाल दो बस ठीक है अब क्या होगा यहां पर कौन से बंदे आएंगे HR वाले आ रहे हैं यहां admin का हो गया तो यह admin वाले बंदे आ रहे हैं समझ गया internal procedure क्या है कैसे चला रहा है तो यहां आपका indirect formula आपकी मदद करता है आगे देखते हैं इसमें तो row number column number देदो वो address बना देता है जैसे मैंने कहा कि मेरे को यहां पर जो d2 cell है अब मैंने process करा दिया किसी cell से ले लिया मानलो d2 हो गया fourth column second row तो मैंने का यह रहा column यह री row कहीं पड़ी हुई है मेरे पास या मैं किसी criteria के base के दे रहा हूं कि उस case में यह वाली row ले ले तो आप address को दे सकते हो कि row number यह रही अभी मैंने गलत डाला है वैसे और column number यह रहा ठीक है यहां से लेगा तो यह column number मैंने कहा था two row number two ठीक है तो यह d2 address आया और जो वहां लिखा था वो यह आ गया हां यह formula ऐसे ही है एक दूसरे के support में चलते हैं इससे structure बनते हैं बड़े-बड़े automation का काम होता है अभी जब हम dashboards वगरा बनाएंगे ना तो उसमें ऐसे ही आएंगे गोंफिर के वह उसको call कर रहा होगा वह उसको call कर रहा होगा ऐसे करके कि structure बन जाता है ठीक है बस यह है कि आपको सारे formula पता होने चाहिए कि में में कौनसा formula कर क्या रहा है तो यह आप structure बना सकते हो areas यह कोई खास formula नहीं है इसका कोई काम नहीं है पर फिर भी बता देता हूं areas में आपके यह बताता है कि कितनी range इसके अंदर है कितने reference है मैं एक और column ले लेता हूं क्योंकि एक ही चीज ले सकता है यह कॉमा यह अब तीन range है इसके अंदर ठीक है तो यह बता रहा है बस यह कोई यूज नहीं है वैसे इसका जी बी ये के साथ हो सकता है यूज हो इसका जहां dynamic range की बात आता है चूज का formula है चूज का बालू में क्या करता है बिल्कुल बिल्कुल चूज का formula basically किस काम आता है आपको दिखाता हूं पहले वैसे ही दिखाता हूं फिर इसका कुछ काम करके index number यहां पे हम कोई भी number देते है उसके बाद यह value 1 value 2 value 3 आ रहा है यहां पे हम value देते है जैसे 9 value तक मैंने दे दिया ठीक है तो index के base पे वो value रिटन कर देगा जैसे index में 1 लिखा है तो first value रिटन करेगा index में 2 लिखा है तो second number वाली value रिटन करेगा जो उस पर लिखा होगा वही करेगा अब let's suppose कि हमने क्या करना है यहां पे जनवरी फर्वरी रिटन कराना है यहां पे डाल के यसे एक दो तीन चार पांच हमने डाल दिया कुछ भी डाल दिया आप मुझे फार्मूला बनाना है कि सामने वाले से वो ले इंडेक्स नंबर यहां से ले ले और आगे यह जनवरी फर्वरी मुझे लिखना पड़ेगा उससे आसान तरीका है कि मैं वैसे ड्राग कर लो आपको पता है कि अगर मुझे यह सारी वैल्यो एक ही सेल में लानी हो तो कैसे लाओंगा इसके लिए पहले इस डेटा को सिलेक्ट कर लो स्ट्रेच कर लो जिससे उतनी सेल कर लो कि आपका एक सल में आ जाए इसके बाद जाएंगे होम में हैं ना फिल में फिल में जस्टिफाई यूज किया अभी यह रहा एक सल में आ गया अगर आपको लाइनों में बाटना ओ डेटा ना तो इसको इस तरह से कर सकते हैं कि यह जैसे एक उतनी विट द छोड़े जितने में एक डाटा आता है आपका ठीक है फिर फिल में जाएं जस्टिफाई कर देंगे तो यह बाट देगा अगर ठीक है यह कई जगा यूस्फुल हो सकता है फॉर्मूला लगाने के बजाए यह वाला कॉंसेप्ट आपका यूज हो सकता है तो अब मैं कह रहा था कि मुझे चूज के फॉर्मूला में लगाना है अब मैं इन्वर्टिट कॉमा में एंट्री करते हैं तो मैं फाइंड रिप्लेस का वो लूगा कि इस पेस फाइंड करके वहां पर इन्वर्टिट कॉमा कॉमा इन्वर्टिट कॉमा लगा दूगा और रिप्लेस कर दूगा यहां पर यहां पर यह आगे वाले लगा देता ह ठीक है equal to choose और यहां index number यहां से ले लेता हूँ यह हो गया आपका अब यह हो गया अब यहां जो भी change करेंगे आप वहां के बोदे लेता हूँ ठीक है choose का use बहुत अच्छे अच्छा तरीके से किया जाकता है एक छोटा सा automation दिखाता हूँ आपने उसका use किया है क्या ना मैं चलो दिखाता हूँ यहां पर कुछ नंबर लगाता हूँ नहीं वैसे ही काम करेंगे हाँ कोई दिककत नहीं है वो तो सिर्फ लेंथ पर काम करता है कि वो लेंथ जितने में आ जाएगी वो चाहे डेटा कोई भी हो ठीक है अब जैसे यहां पर कुछ नंबर्स है दस ही ले लेते है ठीक है हाँ एक हमारे पास फॉर्मूला है लार्ज का लार्ज और स्मॉल के दो फॉर्मूला है पता है यहां पर कर लेते हैं यहां पर मैंने लगाया लार्ज इसमें मैं पूरी लिस्ट चूज करूंगा मैं चाहता हूँ कि first largest आजाए तो k है कि k वो position है कि first largest, second largest, third largest इस तरह से देते है ठीक है? इसको मैं freeze कर देता हूँ यहाँ पर भी dollar लगा देता हूँ एक तो यह first largest, second largest इस तरह से यह largest to smallest sort कर दिया same formula अगर आप small के साथ use करते हो तो first smallest, second smallest, third smallest इस तरह से देता है ठीक है? अगर आपको पता करना हो कि किसी number की कौन सी rank है इसके अंदर जैसे यह first, second, third कौन सी rank है अब जैसे let's suppose ले लेते हैं 65 यह कौन सी rank पे है data में तो हम rank का formula यूज़ करते है इसमें हम लेंगे number reference और order descending में कि ascending में? ठीक है? यह fourth number पे है इसमें descending में ठीक है? और अगर वहाँ one डाल देते हैं तो ascending में कौन सी position पे है? 7th position पे है तो यह rank करता है अब choose के साथ एक चीज़ करता हूँ इसको कि ascending descending जो है ना मैं यहां पे लिखूँ एक list में और उस हिसाब से होना चाहिए तो पहले जाता हूँ data में list में मैंना डाल दिया asc और dsc करके डाल दिया ascending descending ठीक है यह रहाँ यहां पे मैंने एक formula और डाल दिया कि if asc तो 1 दे दे otherwise 2 दे ठीक है a equal to asc j7 equal to asc ना 1,2 तो यह क्या देगा माला वो इसके formula को आप चाहें अपनी तरह से बना सकते है ठीक है तो ascending descending बदलना है यहां number बदलना है अब choose के formula में हम क्या करेंगे same formula डाल देंगे तो ascending पे 1 है ascending कौन सा हो गया हमारा यह वाला small का पहले choose के अंदर मैं डालूँगा यहां से link ले लूँगा ठीक है index तो ascending है तो small ठीक है और दो जब आ रहा है तो descending है तो large ठीक है यह formula डाल दिया और इसको drag कर दिया अब यहां से यह descending ascending ठीक है चाहो तो यह formula उठाके इसको freeze करके उसके अंदर कर दो copy और यहां डाल दिया आपने इस जगहते यह तो अब आपको इसकी जरुद नहीं अब आपका यह formula इस तरह से चल गए तो एक तरह का automation हो गए इसके बाद आगे चलते है एक हमारे पास formula है row और column ठीक है यह current row number रिटन करता है पर अगर इसके अंदर कोई reference देते हो तो उसका row number रिटन करेगा मतलब कि आप इससे address वाले formula में भी यूज कर सकते हो अभी इसके एक चोटा सा यूज दिखाता हूँ automation में भी इसका अच्छा खासा यूज हो जाता है जैसे यह है यहाँ पे कोई list है या कोई data है ठीक है अब मालो इसमें से मैं delete करता हूँ अगर मैंने serial डाले हैं तो सारे मुझे सही करने पड़ेंगे पर फॉर्मूला हमेशा value चेंज कर देता है तो आपके serial number disturbed नहीं होंगे ठीक है पर अब जैसे इसमें मुझे heading की जरूरत है मालो heading मेरी यहाँ से शुरू होती है और यहाँ serial आगी है तो यहाँ पे क्या करो उतने ही minus कर दो जैसे एक चाहिए पहले मुझे ठीक है अब इसमें से delete कर दो बना रहेगा अब इसी में आपको auto number चाहिए कि जब मैं value डालता रहूं तब आते रहे number तो simple सी बात है इसी formula को आप इसके अंदर डाल दो कि if अगर हमारे यह बगल वाली cell blank है तो यहाँ पे ब्लैंक आजाए otherwise यह formula चले कोमा ने डाल ठीक है और इसको drag कर दो तो जैसे जैसे आप लिखते जाओगे नंबर आते जाएग और यह number कोई delete भी होता है तो सही रहे ठीक है सेम तरह से आपका column का formula है current column number देता है reference दोगे तो वहां का reference देगा इसी तरह से यूज किया जा सकता है row column के बाद हमारे पास formula है rows and column rows rows में क्या होता है कि आपने जो reference select किया होता है यह बता देता है कि इसके अंदर कितनी row है total और column का इसी तरह से columns का इसी तरह से कितने column है वह बता देगा छीक है इस जितने भी formula में बता रहा हूँ कहीं न कहीं automation से related है कुछ के example मुझे पता है कुछ के हो सकता मैंने आज तक यूजी न की हूँ पर हाँ जब जरूरत पड़ेगी अगर formula पता है तो आपको पता पड़ जायागा कैसे यूज करना है ठीक है उसके यह formula text नया आया है यह कई बार बहुत जरूरी हो जाता है हम लोग का जाना formula text यह 2013 में है तो किसी में reference में कौन सा formula पड़ा हुआ है वो निकाल देता है वैसे और कौन सा तरीका है तिल्ड करके तो आ जाता है पर formula के तो यह लेकिशना यह लेकिशना लेकिशना यह कई बार हमें सिर्फ formula जरुवत होती लिखने है कि यहाँ यहाँ पूरे automation में क्या formula यूज कर दी इसमें तो करके आपने ट्रैक कर दिया मिल गए उसमें फिर आपको यह के करके देखना पड़ेगा फिर अंदर जाके वो equal to हटाना पड़ेगा सब का हाँ वैसे find replace equal to कर दो तो आपको आई जाएगा formula पूरा-पूरा यह स्के इसके बाद यह तो pivot का है hyperlink hyperlink का use किया है कभी formula का hyperlink का भी अच्छा खासा गुब बारा है hyperlink का जैसे कभी हम template सी बनाते है ना और यह dashboard में template बनाते है तो वहां के लिए बहुत अच्छा खासा यूज है index बनाते हैं जैसे तो हर एक जगा main well जाने से अच्छा है हम इसका use कर सकते हैं फिलाल अभी दिखाता हो कि वैसे hyperlink कैसे यूज होता है अब जैसे google rediff rediff तो पता नहीं बंद हो गया शायद yahoo youtube ठीक है मुझे वह मना ना hyperlink link location link location मैं यहाँ type कर दूँगा http या copy करके भी ला सकते है www.google.com इस तरह से हम link देते हैं और यहाँ पर friendly name मतलब कि आपको क्या दिखाना है बाहर तो go जैसे करूँगा तो यह लिख करके आएगा जो कि वहाँ जाएगा अब मैं यह क्योंकि यह text formed है तो मैं इसको concatenate करके भी process कर सकता हूँ कि यहां से ले लो ठीक है तो जब मैं यह formula ड्रैक करूँगा तो यह वही जाएगा Google का आ रहा है यह Yahoo का और यह YouTube का अगर आप इनको चाहो तो लिस्ट में डाल सकते हो यहां पर मैंने डाल दिया data से लिस्ट में तो वैसा आजाएगा अब आज आपने लिस्ट से से लेक करना है और चले गए तो यह Google खोलेगा यहां से चेंज करेंगे तो वहां पर जाएगा तो यह इस तरह से चलेगा ठीक है यह तो हो गए web links अब आप क्या आते है sheet के जैसे sheet में कहीं जाना है आपने इसमें आप कर सकते है hyper link link location इसके लिए हम use करते हैं better है हम इसको देख लें क्योंकि यह हमेशा कुछ signs ही यूज करते हैं उन signs को देख लेते हैं क्योंकि sign में confusion हो जाती है हमेशा workbook का नाम और उसको वह इसी के अंदर ही है क्लिक करोगे help file में आ जाएगा प्रोसीजर आ जाता है कि किस sign को कैसे backslash लगता है या कुछ ऐसा ही sign लगता है जब तक हम खुड try कर लेते है sheet 1 A1 देखते हैं यहा जाता है कि नहीं जाता इदर आ जाएगा help file में कुछ पंगा हो जाएगा नहीं जा रहा है यह workbook के लिए क्या लगता है hash करके देखो हाँ, hash करके आप use कर सकते है ठीक है तो same sheet में जाने के लिए बस्द आप same workbook में hash के through कर सकते है और आपका workbook का नाम और जो भी pattern होते है वो आपको help file में मिल जाएंगे खाली hyperlink लगा दे हाँ तो अच्छा वो तो वैसे ही हो जाता है वो तो sheet 1 आप लिखके ही हो जाता है ना call कराने के लिए hyperlink है वहाँ जाने के लिए जैसे index बना दिया आपने कि इस formula के लिए वहाँ जाएं उस sheet को check करें data में अब जैसे यहाँ पे sheet 1 में मैंने सब में पहले मैंने कहा कि यह मेरा master sheet है ठीक है यहाँ मैंने कहा कि आप base पे return हो गए तो यहाँ पे एक back का button बना देता हूं जैसे hyperlink तीनो sheet को select किया hyperlink यहाँ पे डाल दिया hash sheet 1 और a2 पे आजाओ चलो यहाँ डाल दिया मैंने back ठीक है यह हर sheet पे आगया आपके आप कहीं भी हो back एकटा लग गया और यहाँ से आप चाहे तो sheet के नाम वैसे data validation में देके process करा के यहाँ से करके click किया वहाँ पहुँच गए ठीक है तो एक बार में हो जाता है यह बार बार मेहनत नहीं करने पर दे ठीक है तो यह है आपका hyperlink का आगे देखते है hyperlink इंडारेक्ट कर लिए हम है transpose देखते है transpose का formula आपका जैसे transpose काम करता था वैसे ही यह भी करता है ठीक है बस इतको लगाने का तरीका थोड़ा सा लग होता है ठीक है जैसे कि मुझे यह है मैं यहाँ पर transpose करते है ठीक है ठीक है अगर आपको चाहिए कि यहाँ की value change हो और तब यहाँ पे भी changes दिखा दे तो हम यह कर सकते हैं पूरा select करेंगे equal to transpose range ले लेंगे ठीक है फिर आपने करना है ctrl shift enter यह क्योंकि यह एक array formula है ठीक है तो यहाँ पे कोई change होगा तो यहाँ पे change हो जाएगा ठीक है तो यह रहा आपका transpose का formula अब यह row indirect वाला भी ऐसे ही जगा यूज होता है जैसे कि आपने यह सब चीज किया है कई बार कोई कहेगा आप से कि मैं नीचे ड्राइग करूँ मैं इधर ड्राइग करूँ और row में आना चाहिए तो यह सब भी आपका indirect और इनको यूज करके बनेगा रो को कॉलम को यूज करके बनेगा जैसे कि क्योंकि मेरे से सवाल पूछे थे तो मैं बता रहा हूँ यहीं ले लेता हूँ यह क्योंकि रियल प्रॉब्लम्स थी मेरे पास जहां मैंने देखी थी शीट आटोमेट वगरा होती है वहां उनको ऐसे ही चाहिए था वरकिंग में तो अब जैसे मालो यहां पर शुरुबात करता हूं मैं अब ही मुझे चाहिए कि मैं इधर ड्रैक करूँ तो यह जो है मेरे ऐसे नीचे डाउन होना चाहिए अब यहां पर इंक्रीज करूँगा तो मेरा क्या बढ़ रहा है कॉलम बढ़ रहा है और मुझे क्या बढ़ाना है रो बढ़वानी है तो मैं लगाऊंगा कॉलम रो बढ़वानी है तो रो रो कॉलम से नंबर मिलेगा और वो रो और फिर वो मैं इंडारेक्ट में दे दूगा है ना तो इंडारेक्ट टेक्स्ट में मैं दे दूगा क्योंकि ए है ठीक है इसके साथ कंकैटिनेट करा दूगा करंट कॉलम क्या है मेरा करंट कॉलम चाहूं तो रिफरेंस दे के भी ले सकता हूं पर मैं करंट पे चलता हूं तो करंट कॉलम मेरे को देगा एक दो तीन चा मुझे पहला क्या चाहिए तीन चाहिए तो माइनस तीन करूंगा तीन आ जाएगा ठीक है तो यह हो गया बेरा इंडारेक्ट से ठीक है अब नीचे वाला फर्मूला थोड़ा सा बड़ा बनेगा क्योंकि बात है ए यहां तो ए मुझे बना बनाया मिल गया था वहां पर रो मेरी फिक्स है ठीक है अब मैं चाहरा हूँ नीचे ड्रैक करूं तो यह इदर मालो यह वाली रोले ले लेते तो रो तो फिक्स है फोर है ना मुझे कॉलम में चलना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा अब ए को बी त वह देगा रो नंबर मेरी फिक्स है 3 ठीक है कॉलम नंबर जो आएगा मेरा 1234 करके बढ़ेगा तो जो मैं नीचे ड्रैक करूंगा तो रो बढ़ेगी तो रो मुझे रिटन करेगी 3 तीन रिटन करेगी जिसको मुझे अगर एक दिखाना है तो माइनस टू करना पड़ेगा ठीक है, यह रहा 41, 17, 25 और फिर यह वही आ गया ठीक है तो मतलब यह फार्मुले ना लॉजिक अगर आपको आते है ना तो आपका लॉजिक अपने आप फिट बैठ जाएगा प्रैक्टिस की बात है बार ठीक है तो इसके बाद हमारा जो है लॉक अप वाले सारे फॉर्मुले बैठते हैं जो थोड़े से हैवी होंगे तो आप चाहो तो मैं अभी करवा सकता हूं चाहो तो मैं बाद में करा सकता हूं क्योंकि जितना सेक्शन हमने किया है अभी तक इतना ही सेक्शन और है उसमें हाँ हाँ भूल मत जाना पर यह फॉर्मुले क्यांकि वह इंपॉर्टेंट फॉर्मुले है इसलिए मैं कह रहा हूं जैसा बोलो क्योंकि वह भी बड़ा है कमसकम वह भी आदा पॉरा घंटा ले लेगा अधा पॉरा घंटा लग जाएगा कहने का मतला पर दिम्याग थोड़ा फ्रेश रहे समझ पाओ क्योंकि थोड़ा सा तफनेस उसकी है जैसे इसमें भी थोड़े से फॉर्मुले ने यह जैसे यह रो वाले ने थोड़ा सा दिमाग लगवाया है वह हर एक फॉर्मुला दिमाग लगवाएगा जो फॉर्मुला दिमाग लगाता है ना फिर वह ज्यादा देर तक नहीं आप जेहल सकते तो वह मैं तो सजेस्ट करूँगा अगर फ्रेश माइंड से करोगे तो ज्यादा सही रहे है ठीक है ताकि वह याद रख सके वह प्रेक्टिस में आसानी है तो चलो फिर आज के बेने देते हैं और इसके बाद हमारी है कि दो हफ्ते आउट रहेंगे ठीक है और ड़िप जानी है